Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12 की जो आपकी विस्तास बुक है उसका चैप्टर नंबर 4, the enemy. अगर एनिमी का मतलब मैं आपको बताऊं कि एनिमी क्या होता है, तो एनिमी का मतलब होता है दुश्मन। ओके, और इस चैप्टर के ऑथर हैं Pearl S Buck. Okay, so let's begin with about the author, the introduction about the author, and फिर मैं आपको चैप्टर का ओवरव्यू दूंगी and then we'll start with the introduction and then we'll begin with the explanation of the chapter. Okay, about the author, Pearl Sydenstricker Buck, born in 1892 and died in 1973, was an American writer and novelist. तो इनका बर्थ जो है वो 1892 में हुआ था और इनकी डेथ 1973 में हुई थी। और ये एक अमेरिकन राइटर एंड नॉवेलिस्ट हैं, यानी कि ये किताबें लिखते हैं और नॉवेल्स लिखते हैं। Okay, she had a Chinese name. इन इस लेडी का एक चाइनीज नेम था which was Sai Zhenzu, as she spend her childhood in China. तो उन्होंने अपना पूरा बचपन चाइना में व्यतीत किया, इस वजह से इनका एक चाइनीज नेम भी था। She was awarded the Pulitzer Prize in 1932। अब पुलित्जर प्राइज इनको मिला था 1932 में and the Nobel Prize in literature in the year 1938। और लिटरेचर में इन्हें एक नोबेल प्राइज भी मिला था ईयर 1938 में। सो ये सारे इनके अचीवमेंट्स हैं। ओके, अब चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको चैप्टर का एक इंट्रोडक्शन, एक ओवरव्यू दे देती हूँ। ये चैप्टर उस टाइम का है जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी। ओके, और उस टाइम जापान और अमेरिका दोनों आपस में एनिमीज थे, यानी कि दुश्मन थे, इसीलिए चैप्टर का नाम है the enemy. ओके, अब यहाँ पर एक जापानीज पर्सन है जिसका नाम है सदाओ होकी। ये एक डॉक्टर हैं, ये जापान में रहते हैं और इनके जो फादर हैं काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं, काफ़ी सीरियस टाइप के इंसान हैं। वो अपने बेटे से ज़्यादा बात नहीं करते एंड ये अपने बेटे की पढ़ाई के लिए, उसके फ्यूचर, उसके एजुकेशन के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न्ड है। इसीलिए जब सदाओ होकी 22 इयर्स के हुए तो उनके फादर ने उनको अमेरिका भेज दिया अपनी फर्दर स्टडीज़ करने के लिए, ताकि वो एक बहुत अच्छे सर्जन और साइंटिस्ट बन जाए। ओके, उसके बाद जब थर्टी इयर्स के थर्टी इयर्स की एज में जब सदाओ होकी फाइनली एक सर्जन और एक सक्सेसफुल साइंटिस्ट बन जाते हैं तो वो घर वापस आते हैं अपने जापान में। एंड then उसके बाद वो अपने साथ लाते हैं हैना को। हैना एक लड़की है जो उनको मिली थी अमेरिका में, लेकिन उन्होंने हैना से शादी नहीं करी। क्यों? क्योंकि वो जानना चाहते थे कि वो प्योर जापानीज़ हैं कि नहीं हैं, यानी कि उनके दोनों पेरेंट्स प्रॉपर जापान के हैं कि नहीं हैं। क्यों? क्योंकि उनके जो फादर हैं सदाओ होकी के जो फादर हैं वो थोड़े से ट्रेडिशनल हैं एंड वो चाहते हैं कि उनका बेटा उसी लड़की से शादी करे जो प्रॉपर जापानीज़ हो, क्योंकि ये थोड़े से पुराने ख्यालात के हैं इनके फादर और थोड़े से स्ट्रिक्ट हैं। तो इसीलिए सदाओ होकी ने अमेरिका में हैना को मिले लेकिन उससे शादी नहीं करी, उसको पसंद करने के बावजूद भी। क्यों? क्योंकि वो उसको पहले अपने फादर से अप्रूव करवाना चाहते थे कि आप देख लो ये लड़की है, ये प्रॉपर जापानीज़ है and can I marry her now. And उसके बाद जब उनके फादर ने permission the, he got married with Hana and they are happily married. इनके दो बच्चे भी हैं। अब ये लोग फाइनली जापान में आ जाते हैं एंड then उसके बाद सदाओ होकी की मैरिज के बाद जो उसके फादर है ही डाइज, उनकी डेथ हो जाती है। अब इनका जो घर है वो कहाँ पर है? एक ओशन के पास है। एक दिन वरांडा में सद-, सदाओ होकी और उनकी वाइफ हैना खड़े हुए थे and they were spending good time, अपना टाइम एंजॉय कर रहे थे। सडनली उन्होंने देखा कि पानी में से, ओशन की लहरों में से एक इंसान गिरते और बहुत, अ, क्रॉल करते हुए, बहुत रेंगते हुए पानी से बाहर आ रहा है। वो दोनों डर गए कि कौन है, भागते हुए उसकी हेल्प करने के लिए गए क्योंकि वो इंजर्ड था, यानी कि उसको काफ़ी चोटें लगी थी। जब उन्होंने देखा कि ये कौन है तो वो देख के हैरान हो गए क्योंकि वो एक वाइट मैन था। वाइट मैन यानी कि अमेरिकन था, जो कि जापान का एनिमी था, क्योंकि ये वर्ल्ड वॉर टू के टाइम की बात है, वॉर के टाइम की बात है। फाइनली जब उन्होंने देखा डॉक्टर सदाओ ने, तो उन्होंने देखा कि वो बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड है वो इंसान। अब वो कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं कि मैं इसकी मदद करूं कि ना करूं, क्योंकि वो एक डॉक्टर है। तो उनको पहले यही चीज़ सिखाया जाता है कि जिसको भी आप देखो सबसे पहले उसकी जान बचाने की कोशिश करो। तो वो कंफ्यूज हो गए कि मैं इसकी जान बचाऊं या इसको छोड़ दूं। क्यों? क्योंकि ये एक अमेरिकन है जो कि मेरा खुद का एनिमी है, मेरी कंट्री का एनिमी है। वो बेचारे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद फाइनली वो उसे अपने घर ले जाते हैं जब कोई ना देख रहा हो। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि इसकी वो जान बचा लें। एंड then हैना और सदाओ होकी आपस में डिसाइड करते हैं कि इसको हम ठीक करेंगे यानी क्योर कर लेंगे, एंड then इसके बाद हम इसको जनरल टाकेमा या आर्मी के जो लोग हैं, जापानीज आर्मी, उसको हैंड ओवर कर लेंगे कि ये लो। इससे ये तय हो जाएगा कि उन्होंने डॉक्टर का फ़र्ज़ भी पूरा किया एक मरते हुए की जान बचाकर, और एक पेट्रियट यानी देशभक्त का भी उन्होंने एक फ़र्ज़ अदा किया कि by handling this person to the army of Japan. जब वो उसको, अ, घर लाते हैं और देखते हैं, उन्हें पता चलता है सदाओ होकी को कि ये आदमी प्रिजनर ऑफ वॉर है, यानी पी ओ डब्ल्यू यानी प्रिजनर ऑफ वॉर।
प्रिजनर ऑफ वॉर का मतलब ये है कि ये एक अमेरिकन इंसान है और इसको जापान, जापानीज आर्मी ने वॉर के दौरान पकड़ लिया था और प्रिजनर बना लिया था, यानी कि बंदी बना लिया था, और फिर इसके साथ बहुत टॉर्चर किया, इसको मारा, इसको टॉर्चर किया। तो प्रिजनर ऑफ वॉर का मतलब वो होता है कि वो प्रिजनर है, ये वो कैदी है जिसको जापानीज आर्मी ने वॉर के दौरान कैद कर लिया था, बंदी बना लिया था, और शायद ये उनकी कैद से भाग निकला है, इसी वजह से इतना चोटिल है, इतना जख्मी है और इसको बहुत सारी इंजरीज आई हुई हैं। ओके, सो ये सारी चीज़ें वो पता करते हैं। अब जब सदाओ होकी फाइनली इस इंसान को ठीक कर देते हैं, ये ठीक हो जाता है और सोचते हैं कि मैं जनरल टाकिमा को बोलूँगा कि भाई इसको आप ले लो। तो जनरल टाकिमा के पास जब सदाओ होकी जाते हैं और बताते हैं पूरी चीज़, तो जनरल टाकिमा कहते हैं कि ठीक है, मैं एक अपने असैसिन्स को घर पे भेजता हूँ तुम्हारे। असैसिन्स यानी कि किलर्स, जो इंसान को किल करके मार के चले जाते हैं। कहते हैं वो तुम्हारे घर चुपचाप से आएंगे और उसको रात में मार के चले जाएंगे, तो तुम, तुम्हारा नाम बीच में नहीं आएगा, और मैं इतनी भी हेल्प कर लूँगा कि तुम्हारे घर से इसके डेड बॉडी को भी क्लीन करा दूंगा। अब एक रात हो जाती, दो रात हो जाती, तीन रात हो जाती है। डॉक्टर सदाओ बहुत वेट करते हैं कि कोई असैसिन्स आएंगे जनरल टाकिमा के, बट कोई भी नहीं आता। फाइनली वो बहुत परेशान हो जाते हैं कि कहीं ना कहीं इस आदमी को तो ठिकाने लगाना है, कब तक इसको घर में रखेंगे, क्योंकि इसकी वजह से सारे सर्वेंट्स भी जॉब छोड़ के, नौकरी छोड़ के चले गए कि हमें उस घर में काम नहीं करना जहाँ पे एक दुश्मन, एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर को डॉक्टर और उसकी वाइफ ने जगह देखे रखी है। तो वो बहुत परेशान होते हैं इससे, एंड फाइनली इसको इशारा करते हैं कि तुम यहाँ से भाग जाओ, इसीलिए कि ताकि वो इस, क्योंकि अभी भी उनको लग रहा था कि मैंने अभी अभी इसकी जान बचाई और अभी मैं इसको आर्मी को हैंड ओवर कर दूंगा तो वो तो वैसे ही इसको मार देंगे, तो मेरी इसकी जान बचाने का क्या मतलब रहा। तो फाइनली जनरल टाकिमा ने भी उसको नहीं भेजा किसी असैसिन्स को, और फाइनली क्या किया, इसको उन्होंने घर से भगवा दिया। इन्होंने ओशन के पास एक बोट अरेंज कर ली और उसमें एक्स्ट्रा फूड एंड खाना अरेंज करा दिया और कहा कि तुम ये बोट चुपचाप रात के अंधेरे में लेके चले जाओ और एक सामने आइलैंड है, आइलैंड यानी कि एक टापू है, वहाँ चले जाओ, वहाँ से अगर तुम्हें कोई कोरियन बोट जाती हुई दिखाई दे तो उस बोट में बैठ जाना, तो वो तुम्हें अपना तुम्हारे घर के रास्ते तक तुम्हें पहुंचा देंगे। तो इस तरीके से उन्होंने एक एनिमी की जान भी बचाई और उन्होंने फाइनली एक पेट्रियट की तरह आर्मी को ये चीज़ इन्फॉर्म भी करी। लेकिन जब वहाँ से कोई मदद नहीं आई तो उन्होंने इस 17 ईयर ओल्ड एक प्रिजनर ऑफ वॉर को, 17 साल का बच्चा था ये प्रिजनर ऑफ वॉर, इसको अपने घर से एनी how escape करा दिया। और बाद में जब उनकी जनरल टाकिमा से बात हुई, किसकी, डॉक्टर सदाओ की, तो डॉक्टर स-, सदाओ उनसे कहते हैं कि आपने भेजा नहीं असैसिन्स को, तो वो कहते हैं अरे मैं अपनी, अपने हार्ट अटैक की बीमारी में इतना, अ, इतना परेशान था, इतना इन्वॉल्व था कि मैं अपना प्रॉमिस भूल ही गया तुमसे जो मैंने किया था कि मैं असैसिन्स यानी कि सीरियल किलर्स को तुम्हारे घर भेजूंगा इस प्रिजनर ऑफ वॉर को मारने के लिए। तो बस यहाँ पे स्टोरी खत्म हो जाती है। Okay, so now let's begin with the introduction.
It is the time of the Second World War. An American prisoner of war is washed ashore in a dying state and is found at the doorstep of a Japanese doctor. तो ये उस ज़माने की स्टोरी है जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी और एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर, यानी कि वो इंसान जिसको जापानीज लोगों ने वॉर के समय कैदी बना के रख लिया था, वो समहाउ उनकी कैद से भाग के आया और वॉश्ड अशोर यानी कि जिस समुद्र के किनारे जापानीज डॉक्टर डॉक्टर सदाओ रहते थे, उनके घर के पास वो एक डाइंग स्टेट यानी मरती हुई हालत में उन्हें मिला। Should he save him as a doctor और hand him over to the army as a patriot? तो अब डॉक्टर बहुत कंफ्यूज हैं क्योंकि वो एक डॉक्टर हैं, वो कंफ्यूज है कि मैं इसकी जान बचाऊं या जापानीज एक देशभक्त होने के नाते एक दुश्मन, एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर को आर्मी के हवाले कर दूं। तो वो बहुत कंफ्यूज थे। A Japanese doctor named Sadao Hoki finds an American prisoner of war, POW means prisoner of war, at his doorstep. He is in a dilemma. Dilemma यानी कि confusion. That being a doctor, should he save the wounded man, or being a Japanese, should he hand him over the enemy to the army? तो बस वो बहुत कंफ्यूज होते हैं एंड फाइनली एंड में उन्होंने दोनों, एक डॉक्टर और एक पेट्रियट यानी एक देशभक्त, दोनों का फर्ज निभाया। डॉक्टर होके उन्होंने जान बचाई और पेट्रियट होके उन्होंने आर्मी को इस बारे में इत्तला भी किया, इन्फॉर्म भी किया, लेकिन वहां से कोई मदद नहीं आई तो उन्होंने इसको अपने घर से एस्केप करा दिया कि तुम जाओ। नाउ फ्रॉम हियर हम लोग हमारे लेसन का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। So let's begin. Doctor Sadao Hoki's house was built on a spot of Japanese coast where as a little boy he had often played. तो डॉक्टर सदाओ होकी का घर कहाँ था? कोस्ट पर था, spot of the Japanese coast, यानी कि कोस्टल एरिया, यानी कि एक ऐसा एरिया जो ये होता है, ये बीच में पूरा आपका समुद्र है, सी या फिर ओशन, जो भी आप कहें, ये एक सी या ओशन है, और जो इसकी बाउंड्री होती है, ये जो बाउंड्री होती है इसको हम कहते हैं कोस्टल एरिया। ओके, तो डॉक्टर सदाओ होकी का घर भी इस कोस्टल एरिया पे था, यानी कि समुद्र के पास में था, जहाँ पे बचपन में वो हमेशा खेला करते थे। The low square stone house was set upon rocks well above a narrow beach that was outlined with bent pines. और इनका जो घर था वो इस तरीके से एक छोटा का घर था, छोटा सा घर था, स्क्वायर शेप का घर था। और कैसा घर था? स्क्वायर स्टोन, पत्थर से बना हुआ था इनका घर। सेट अपॉन रॉक्स, यानी कि इनके घर के पीछे बहुत सारे रॉक्स थे, पत्थर थे, नुकीले पत्थर थे इनके घर के पीछे। और इनका घर समझो बीच के पास ही था, और जहाँ पे बेंट पाइन्स थे। पाइन्स क्या होते हैं? जैसे पाइन ट्रीज नहीं होते, ऐसे बड़े बड़े पाइन ट्रीज ऐसे, इस तरीके के पाइन ट्रीज जो यूजुअली कहाँ होते हैं, कोस्टल एरियाज पे, बीचेस पर होते हैं। तो इस तरीके के पाइन ट्रीज इनके घर के पास थे जो कि बेंट, काफ़ी झुके हुए थे। As a boy, Sadao had climbed the pines, supporting himself on his bare feet as he had seen men to do the South Seas when they climbed for coconuts. तो वो बता रहे हैं अपने बचपन की एक याद कि जब सदाओ एक छोटे बच्चे थे तो वो भी ट्रीज, ऐसे पाइन ट्रीज क्लाइंब करते थे क्योंकि उन्होंने दूसरे कई लोगों को इन ट्रीज को क्लाइंब करते हुए देखा था। और वो क्यों क्लाइंब करते थे? क्योंकि यहाँ पे होते थे बहुत सारे कोकोनट्स, तो उनको ये कोकोनट्स, नारियल तोड़ने के लिए वो इन पाइन ट्रीज के ऊपर क्लाइंब करते थे अपने चाइल्डहुड में। His father had taken him often to the islands of those seas, and never had he failed to say the little brave boy at this side, those islands yonder, they are the stepping stones to the future of Japan. Yonder का मतलब क्या होता है? At some distance in the direction pointed at. जब आप किसी चीज़ को सिर्फ पॉइंट करके उंगली दिखा के डायरेक्शन बताते हो कि वो चीज़ जैसे ये, तो इसे हम कहते हैं यॉन्डर करना। ओके, तो जो डॉक्टर सदाओ होकी के फादर हैं वो हमेशा उनको इन आइलैंड्स पर ले जाते थे। जिस समुद्र के पास में डॉक्टर सदाओ होकी का घर था, वहीं पास ही में थोड़ा सा दूर अंदर एक आइलैंड था। आइलैंड यानी कि टापू, एक छोटा सा पीस ऑफ लैंड जिसके चारों तरफ पानी होता है। तो हमेशा वो इन टापुओं की तरफ उंगली दिखा के पॉइंट करके, जो सदाओ होकी के फादर हैं वो दिखाते थे सदाओ होकी को कि देखो ये जो टापू हैं, ये आइलैंड्स हैं, ये स्टेपिंग स्टोन्स हैं फ्यूचर ऑफ जापान की। अब स्टेपिंग स्टोन्स क्या होता है? स्टेपिंग स्टोन्स यानी कि इस तरीके के कुछ पहले कदम, जब इंसान पहले कदम कुछ चलता है, पहले स्टेप्स कुछ चलता है, उन्हें हम स्टेपिंग स्टोन्स कहते हैं। तो डॉक्टर सदाओ होकी के फादर उनसे कहते हैं कि ये जो टापू हैं, ये जो आइलैंड्स हैं, ये जापान के ब्राइट फ्यूचर के लिए स्टेपिंग स्टोन्स हैं। यानी कि, यानी कि ये जो आइलैंड्स हैं, अगर कोई इस पे जाएगा, फिर इस पे जाएगा, फिर इस पे जाएगा, इस पे, तो फाइनली जापान का फ्यूचर एक दिन बहुत ब्राइट है इन टापुओं के पार। तो वो ये बताना चाहते हैं कि टापू स्टेपिंग स्टोन्स है जापान के ब्राइट फ्यूचर के लिए, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है जापान के लिए। Where shall we step from them? Sadao had asked seriously. तो क्योंकि डॉक्टर सदाओ अभी एक छोटे बच्चे हैं, उनके बचपन की बातें हो रही है, वो वो पूछते हैं अपने फादर से कि हम इन पर स्टेप करके, यानी कि हम इन टापुओं पर, इन आइलैंड्स पर कदम रख के कहाँ पहुंचेंगे? Who knows, his father had answered, who can limit our future. तो उनके फादर बोलते हैं वो कैसे पता कि आप कहाँ पहुंचोगे, कोई भी हमारे फ्यूचर को लिमिट नहीं कर सकता, यानी कि स्टॉप नहीं कर सकता, रोक नहीं सकता।
It depends on what we make it. It depends on what we make it का मतलब होता है कि सब कुछ हमारे एफर्ट्स, हमारी मेहनत पर डिपेंड करता है। हम जितनी मेहनत करेंगे उतना लाइफ में आगे जाएंगे। ये थोड़ी तय कर सकते कि हम कहाँ तक जाएंगे। जितनी मेहनत उतना आगे आप अपनी लाइफ में पहुंचोगे। तो ऐसा उन्होंने अपने फा-, ऐसा उनके फादर ने उनको कहा। Sadao had taken this into his mind and he did everything his father said. His father, who never joked or played with him, but who spent infinite pains upon him, who was his only son. Infinite pains upon him का मतलब क्या होता है? Father has taken lot of pains in Sadao's upbringing here. यानी कि ये जो बातें हैं फादर की, वो डॉक्टर, वो सदाओ ने बहुत अच्छे से सुनी कि लाइफ में बहुत मेहनत करो, सब कुछ करो, और उन्होंने एग्जैक्टली वैसे ही मेहनत करी जैसे उनके फादर ने उनको कहा। और इनके जो फादर हैं वो काफ़ी सीरियस टाइप के पर्सन थे। वो कभी सदाओ के साथ बैठ के जोक्स क्रैक नहीं करते थे, ना खेलते थे, ना मस्ती करते थे, कुछ नहीं करते थे, क्योंकि इन्होंने बहुत मेहनत से बहुत तकलीफ़ें उठाई हैं अपने इकलौते बच्चे सदाओ को बड़ा करने के लिए। तो उन्होंने बहुत मेहनत से अपने बच्चे को एक काबिल इंसान बनाया और उसकी एजुकेशन में बहुत मेहनत करी है। Sadao knew that his education was his father's chief concern. और सदाओ को ये बात मालूम थी कि सदाओ की एजुकेशन, उसकी पढ़ाई लिखाई उसके फादर का मेन कंसर्न है, क्योंकि उसके फादर चाहते थे कि सदाओ एक बहुत सक्सेसफुल इंसान बने, काबिल इंसान बने लाइफ में। For this reason he had been sent at 22 to America to learn all that he could learn of surgery and medicine. और इसी वजह से जब सदाओ होके 22 इयर्स के हुए तो उनके फादर ने उनको अमेरिका भेजा फर्दर स्टडीज़ करने के लिए, ताकि वो सर्जरी और मेडिसिन के बारे में और सीखें, यानी कि वो उनको डॉक्टर, एक सर्जन बनाना चाहते थे। ये एक जो आप पिक्चर देख रहे हैं, एक सर्जन है, ये ऑपरेशंस करते हैं। He had come back at 30 and before his father died, he had seen Sadao become famous not only as a surgeon but as a scientist. तो जब सदाओ होकी 30 इयर्स की एज में वापस जापान आए तो फाइनली वो एक फेमस सर्जन और साइंटिस्ट, साइंटिस्ट वो इंसान होते हैं जो डिस्कवरीज करते हैं, ओके, वैज्ञानिक जिसे हम कहते हैं, वो एक सक्सेसफुल सर्जन और साइंटिस्ट दोनों बन के अपने फादर के सामने आए। तो उनके फादर की डेथ से पहले उनके फादर ने उनको एक सक्सेसफुल सर्जन और साइंटिस्ट बनते हुए देख लिया था, तो वो बहुत सेटिस्फाइड थे अपनी लाइफ में मरने से पहले। Because he was perfecting a discovery which would render wounds entirely clean, he had not been sent abroad with the troops. Troops यानी कि आर्मी या फिर soldiers.
अब डॉक्टर सदाओ होकी बहुत एक्सपर्ट सर्जन और साइंटिस्ट थे और वो एक चीज़ की डिस्कवरी कर रहे थे, यानी खोज कर रहे थे। उनको एक ऐसा तरीका ढूंढना था जिससे जितनी चोटें लगती हैं लोगों को, वूंड्स लगती हैं, वो अच्छे से क्लीन हो जाए, साफ हो जाए। तो वो इस डिस्कवरी में लगे हुए थे और इसी वजह से जो जनरल्स थे, जो बड़े-बड़े आर्मी के हेड्स थे, वो उनको सोल्जर्स के साथ कभी भी वॉर के दौरान नहीं भेजते थे। क्यों? क्योंकि वॉर के दौरान भी तो डॉक्टर्स को भेजना पड़ता है ना कि अगर किसी सोल्जर को चोट लग गई या उसको, अ, त-, कुछ, अ, इंजरी हो गई तो डॉक्टर वहाँ अवेलेबल होना चाहिए उनको ट्रीट करने के लिए। लेकिन वो जो जनरल्स थे, जो बड़े-बड़े जापानीज आर्मी के हेड्स थे, वो कभी डॉक्टर सदाओ को नहीं भेजते थे ट्रूप्स के साथ, यानी आर्मीज के साथ, और यहीं जापान में रखते थे क्योंकि उन लोगों को इनकी ज़रूरत थी यहाँ पे। और ये डिस्कवरी कर रहे थे कि चोट को और वुंड्स को कैसे अच्छे से क्लीन कर लें, तो इस रीज़न से उनको आर्मी के साथ ना भेजा जाता था, बस यहीं पर रखा रहता था जापान में। Also, he knew that there was some slight danger that old general might need an operation for a condition for which he was not now being treated medically. And for this possibility, Sadao was being kept in Japan. अब जो जापानीज आर्मी के हेड थे वो थे जनरल टाकिमा। ओके, जनरल टाकिमा काफ़ी ओल्ड हो गए थे, अब काफ़ी बूढ़े हो गए थे और इनकी मेडिकल ट्रीटमेंट्स हमेशा डॉक्टर सदाओ करते थे। तो एक दूसरा रीज़न ये भी है डॉक्टर सदाओ को जापान में रखने का और ट्रूप्स के साथ ना भेजने का कि जो ओल्ड जनरल टाकिमा थे उनकी हेल्थ हमेशा ख़राब रहती थी, कभी भी उनको ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ सकती थी। इसीलिए डॉक्टर टाक-, इसीलिए जनरल टाकिमा ने अपने स्वार्थ के लिए सेल्फिश होके उनको जापान में ही रखा एनी how कि भाई मुझे कभी भी इस डॉक्टर की ज़रूरत पड़ सकती है, ये मेरा डॉक्टर है, मेरा ट्रीटमेंट यही कर रहा है, इसको मैं ट्रूप्स के साथ भेज दूंगा और मुझे एकदम ज़रूरत पड़ गई डॉक्टर की तो मैं कहाँ जाऊँगा। तो इस ये भी एक रीज़न है जो उनको जापान में ही रखा जाता था और ट्रूप्स के साथ नहीं भेजा जाता था। तो पहला रीज़न ये था कि वो डिस्कवरी कर रहे थे कि सारी वुंड्स को कैसे क्लीन करें, और दूसरा रीज़न उनको जापान में रखने का ये था कि जनरल टाकिमा जो कि बहुत ओल्ड थे, उनकी हेल्थ कंडीशन सही नहीं रहती थी और उनकी ट्रीटमेंट के लिए ही डॉक्टर सदाओ को जापान में ही रखा गया। Clouds were rising from the ocean now. The unexpected warmth of the past few days had at night drawn heavy fog from the cold waves. अब ये क्या डिस्क्राइब हो रहा है? ये डिस्क्राइब कर रहे हैं डॉक्टर सदाओ के घर के सामने जो ओशन है, जो सी है, उसके बारे में। तो बता रहे हैं कि क्लाउड्स धीरे-धीरे ओशन से उठ रहे थे और अनएक्सपेक्टेड कुछ दिनों से काफ़ी दिन जो थे वो वार्मथ थे, यानी काफ़ी गर्म था वेदर, और उस दिन रात में काफ़ी कोल्ड वेव्स चल रही थी, यानी कि काफ़ी ठंडी हवाएं आ रही थी लहरों से।
Sadao watched mist-side outlines of the little island near the shore and then come creeping up to the beach below the house, wreathing around the pines. Mists यानी कि फॉग, जिसको हम हिंदी में धुंध कहते हैं, धुंध, धुंधला जैसे हो जाता है ना, धुंध जिसे हम कहते हैं, उसे हम मिस्ट कहते हैं। तो सदाओ अपने घर की बालकनी में या शायद वरांडा में खड़े हैं और वो देख रहे हैं कि काफ़ी ठंडी हवाएं आ रही हैं ओशन की लहरों की तरफ से, और काफ़ी धुंधला भी हो रहा है। जो उनके ओशन में सामने जो टापू दिखाई देता है, जो एक आइलैंड दिखाई देता है, वो धीरे धीरे धुंध से कवर हो रहा है और अब टापू भी दिखाई नहीं दे रहा। धीरे धीरे जो ये धुंध है ये किसको कवर कर रही है? पूरे हाउस को, यानी कि किसके हाउस को? डॉक्टर सदाओ के हाउस को भी ये धुंध धुंध कवर कर रही है। रेदिंग यानी कि कवरिंग, ओके। ऑल्सो जो पाइन ट्रीज हैं उनको भी धुंध कवर कर रही है और इस धुंध, इस फॉग की वजह से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, बहुत अनक्लियर दिखाई दे रहा है, अगर दिखाई दे भी रहा है तो। In a few minutes fog would be wrapped about the house too. Then he would go into the room where Hannah, his wife, would be waiting for him with the two children. तो अभी धुंध पूरी पूरी फैल रही है, घर पूरे घर घर में भी धुंध फैल रही है, थोड़ा सा अब टापू दिखाई देना भी बंद हो गया है, बीच का जो पूरा एरिया है, पाइन ट्रीज है, हर जगह ये फॉग फैल रही है। और अभी बस जो डॉक्टर सदाओ है वो अंदर अपने रूम में जाने ही वाले हैं, जहाँ उनकी वाइफ हैना और उनके दो बच्चे उनका वेट कर रहे हैं। अभी जाने ही वाले हैं, अभी गए नहीं अंदर। और देखते हैं आगे क्या होता है। But at this moment the door opened and she looked out, a dark blue woolen haori over the kimono. अब डॉक्टर सदाओ अंदर जाने ही वाले होते हैं रूम में कि इतने में उनकी वाइफ हैना बाहर आ जाती है और उन्होंने क्या पहना हुआ है, उन्होंने ये हाउरी यानी a loose outer garment worn over the kimono. और किमोनो क्या होता है? A traditional Japanese garment. ये जो आप पूरा गारमेंट देख रहे हैं ये एक हाउरी एंड किमोनो है। जो ऊपर ये ब्लू कलर का इस लेडी ने पहना है ये है हाउरी, और जो नीचे उसने ये स्कर्ट जैसा ऐसा पहना हुआ है इसको बोलते हैं किमोनो। ये यूजुअली ट्रेडिशनल जापानीज लोग ऐसा पहनते हैं। तो ये आउटफिट पहन के, ये ट्रेडिशनल जापानीज आउटफिट पहन के उनकी वाइफ बाहर आ जाती हैं। She came to him affectionately and put her arm through his as he stood, smiled and said nothing. तो जैसे वो बाहर आती हैं वो अपना आर्म डॉक्टर सदाओ के आर्म पर रख देती हैं और स्माइल करती है और कुछ नहीं कहती। He had met Hannah in America, but he had waited to fall in love with her until he was sure she was Japanese. His father would never have received her unless she had been pure in her race. Pure in her race का मतलब होता है जिसके दोनों पेरेंट्स जापानीज हों, तभी वो बच्चा भी प्योर जापानीज होगा। Okay.
तो हैना को डॉक्टर सदाओ अमेरिका में मिले थे। जब अमेरिका में पढ़ने गए थे डॉक्टर सदाओ तो वहीं उनको हैना भी मिली थी। उनको हैना वहाँ अच्छी लगी, लेकिन उन्होंने सोचा कि अगर सब कुछ ठीक रहा, अगर सब कुछ पॉसिबल रहा, यानी ये प्योर जापानीज रही और मेरे फादर ने इसको एक्सेप्ट कर लिया और ये भी मुझे लाइक करे तो I can love her और मैं फिर इससे शादी कर सकता हूँ। तो अब देखिए, इससे पता चलता है कि डॉक्टर सदाओ होके कितने कैलकुलेटेड है। यहाँ पर भी वो तभी किसी से प्यार करने में, तभी किसी से शादी करने में इंटरेस्टेड हैं जब सारी सिचुएशंस फेवरेबल हों, एंड स्पेशली जब उनके फादर उस लड़की को अप्रूव करें। तो वो सोचते हैं कि मैं इससे तभी शादी करूंगा जब मेरे फादर इसको अप्रूव करेंगे। क्यों अप्रूव करेंगे? जब ये दोनों तब अप्रूव करेंगे जब इसके दोनों पेरेंट्स जापानीज हो, तभी जाके प्योर जापानीज कहलाई। ओके, एंड ऐसा हुआ भी, उनके फादर ने इसको एक्सेप्ट किया because she was a pure Japanese and then he got married with Hannah. He wondered often whom he would have married if he had not met Hannah, and by what luck he had found her in the most casual way, by chance literally, at an American professor's house. तो डॉक्टर सदाओ हमेशा वंडर करते हैं, हमेशा सोचते हैं कि अगर मुझे हैना नहीं मिली होती, इतनी अच्छी लड़की नहीं मिली होती तो मैं किससे शादी करता। और वो हैना से कितने मतलब लक बाय चांस से मिले, मतलब अजीब तरीके से मिल गए, एकदम सडनली मिल गए। वो वहाँ, अ, जब अमेरिका में पढ़ने गए थे तो एक प्रोफेसर के घर पे गए, तो वहाँ उन्हें हैना सडनली मिल गई। The professor and his wife had been kind people anxious to do something for their few foreign students, and the students, though bored, had accepted this kindness. तो जो प्रोफेसर थे, अमेरिकन प्रोफेसर और उनकी वाइफ, थोड़े से काइंड बिहेव करने की कोशिश करते थे अपने फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए, जैसे कि हैना हो गई, जैसे कि डॉक्टर सदा हो गए, ये जापान से अमेरिका में गए थे, तो ये अमेरिकन्स के लिए कौन हुए? फॉरेनर्स हुए, फॉरेनर, फॉरेन स्टूडेंट्स हुए। तो इन फॉरेन स्टूडेंट्स जैसे डॉक्टर सदाओ, हैना, इनके लिए थोड़ा सा काइंड रहते थे, इनके लिए थोड़ा सा काइंड बिहेवियर शो करते थे प्रोफेसर और उसकी वाइफ। उनकी बातों से ये बच्चे काफ़ी बोर होते थे, बट फिर भी क्योंकि प्रोफेसर थे तो उनको एक्सेप्ट करनी पड़ती थी बातें। तो बस इसी प्रोफेसर और इनकी वाइफ के घर पे ही डॉक्टर सदाओ हैना से लक बाय चांस से मिल गए। Sadao had often told Hannah how nearly he had not gone to the Professor Harley's house that night. The rooms were so small, the food was so bad, the professor's wife so voluble. Voluble यानी कि टॉकेटिव, जो बहुत बातूने होते हैं लोग, बहुत बातें करते हैं। तो सदाओ बताता है हैना को कि तुम्हें पता है मैं उस दिन प्रोफेसर हार्ले के घर आता भी नहीं, जहाँ पे वो जिस प्रोफेसर के घर वो मिले थे उनका नाम था प्रोफेसर हार्ले। तो वो सदाओ हमेशा हैना को बताता है कि मैं तो कभी भी प्रोफेसर हार्ले के घर आता भी नहीं, क्योंकि उनका घर बहुत छोटा है, खाना उनके यहाँ जो बनता है वो बहुत गंदा बनता है और उनकी वाइफ जो है बहुत वॉल्यूबल है, शी इज़ वेरी टॉकेटिव, तो इस वजह से मैं आता भी नहीं उस दिन उनके घर पे, लेकिन समहाउ मैं आ गया कि चलो ठीक है, और तुम मुझे सडनली मिल गई वहाँ पे।
But he had gone and there he found Hannah, a new student, and had felt he would love in her if it were all possible. तो वहाँ पे फाइनली जब वो चले जाते हैं कि चलो ठीक है मैं प्रोफेसर के घर चले जाता हूँ, वहाँ जब वो गए तो उन्हें हैना एक नई स्टूडेंट दिखाई दी और वो उनको पसंद आई और उन्होंने सोचा कि अगर सब कुछ पॉसिबल होगा, अगर मेरे फादर इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, ये प्योर जापानीज होगी, तो I will get married to her. Now he felt her hand on his arm and was very aware of the pleasure it gave him, even though they had been married years enough to have the two children. तो अब दोनों हाथ में हाथ लेके खड़े हुए हैं और ठंडी हवाओं को एंजॉय कर रहे हैं। तो डॉक्टर सदाओ बहुत एंजॉय कर रहे हैं कंपनी अपनी वाइफ हैना की, और वो सोचते हैं कि बहुत अच्छी मेरी वाइफ है, बहुत अच्छी ये लड़की है, और उनकी शादी को इतने साल हो गए, आज उनको दो बच्चे हो गए, but still he is enjoying the company of his wife. For they had not married heedlessly in America. Heedlessly यानी कि carelessly, in a hurry without thought. तो जब डॉक्टर सदाओ हैना से अमेरिका में मिले थे तो उन्होंने वहीं पर ही उससे जल्दबाजी में शादी नहीं की थी। उन्होंने टाइम लिया, रुके, उसको समझा, अपने फादर से अप्रूव कराया कि वो प्योर जापानीज है, एंड then जाके उसने सोच समझकर हैना से शादी की। They had finished their work at school and had come back home to Japan, and when his father had seen her, the marriage had been arranged in the old Japanese way. Although Sadao and Hannah had talked everything over beforehand, they were perfectly happy. तो इसका मतलब ये है कि, अ, डॉक्टर सदाओ और हैना ने जल्दबाजी में शादी नहीं करी। उन लोगों ने अपना स्कूल ख़त्म किया, वापस अपने घर जापान में आए। जब उसके फादर ने हैना को देखा और उन्होंने तब अरेंज मैरिज ये करवाई, प्रॉपर चाइनीज़ वे में, प्रॉपर ट्रेडिशनल चाइनीज़ वे में दोनों की शादी हुई। और सदाओ और हैना हर चीज़ पहले से ही बात करके तय कर चुके थे कि ऐसा ऐसा करेंगे और ऐसे रहेंगे शादी के बाद। तो सब कुछ उनका प्री प्लान प्री डिसाइडेड था और आज वो बहुत हैप्पीली रह रहे हैं after marriage and they are having two kids also. She laid her cheek against his arm, और अब उसने अपना जो चीक है उसके आर्म पर लगा के रख लिया है। It was at this moment that both of them saw something black come out of the mist. इसी वक्त उन्होंने दोनों ने, हैना और सदाओ ने देखा कि कुछ सामने मिस्ट, कुछ धुंधले में से, कुछ फॉग में से कुछ ब्लैक, कुछ इमेज निकलती हुई बाहर आ रही है, कुछ अजीब सा उन्होंने देखा। इट वॉज अ मैन, और दोनों ने देखा कि ये तो कोई आदमी है। He was flung up out of the ocean. Flung, it seemed, to his feet by a breaker. Flung up का मतलब क्या होता है? Toss out of the ocean. ऐसा लगा कि ये आदमी सामने समुद्र में से उछल के, ऐसे उड़ के उछल के बाहर एकदम आ गया है, ऐसा दिखाई पड़ा।
He staggered a few steps, his body outlined against the mist, his arms above his head. Then he curled mists hid him again. Staggered यानी कि लड़खड़ा के चलना, walk unsteadily as if about to fall. तो वो जैसे ही पानी में से निकला, वो कुछ स्टेप्स लड़खड़ाते हुए चला, फिर गिर गया और फिर धुंध में, फॉग में वापस से गायब हो गया, दिखाई देना बंद हो गया। वो who is that? Hannah cried. She dropped Sadao's arm and they both leaned over the railing of the veranda. Leaned यानी कि बेंट फॉरवर्ड, झुक के सामने की तरफ देखना। तो इसी वक्त हैना ने हाथ छोड़ दिया डॉक्टर सदाओ का और वो पूछती है ये कौन है, और दोनों ने अपने वरांडा जहाँ पे वो खड़े हुए थे, देख रहे थे इसको, वहाँ से झांक कर देखा कि ये है कौन exactly. Now they saw him. The man was on his hands and knees crawling. Then they saw him fall on his face and lie there. And finally धुंधले में से अब उनको थोड़ा क्लियरली दिखा कि ये आदमी है एक, और वो रेंगता हुआ अपने घुटनों और अपने हाथों के बल रेंगता हुआ चल रहा है और फाइनली अब एकदम अपने मुंह के बल गिर गया और वहां पे जमीन पे पड़ा हुआ है। A fisherman perhaps, Sadao said, washed from his boat. अब क्योंकि वो लोग ओशन पे रहते थे, ओशन के पास रहते थे और वहाँ पे फिशरमैन यानी मछुआरे आते जाते रहते थे, वहाँ पे फिशिंग के लिए काफ़ी सारे फिशरमैन रहते थे। तो सदाओ ऐसा गेस करते कि हो सकता है वो कोई फिशरमैन हो, कोई मछुआरा हो, और हो सकता है he is washed from his boat, यानी कि फॉलन फ्रॉम हिज बोट। तो क्या बोलते हैं डॉक्टर सदाओ, वो कहते हैं हो सकता है ये कोई फिशरमैन हो और हो सकता है वो अपनी बोट से गिर गया हो, इसीलिए वो रेंगता हुआ उसको लग गई, रेंगता हुआ यहाँ तक आया है। He ran quickly down the steps and behind him Hannah came, her white sleeves flying. तो जल्दी से डॉक्टर सदाओ भागते हुए नीचे की तरफ गए उस आदमी के पास और हैना भी उनके पीछे पीछे गई, और जो उसकी हावरी, जो उसने अपर गारमेंट पहना था, उसकी जो स्लीव्स थी वो ऐसी लहराती हुई उसके पीछे पीछे चल रही थी वो। A mile or two away on either side there were fishing villages, but here was only the bare and lonely coast, dangerous with rocks. तो डॉक्टर सदाओ का जहाँ घर था उससे एक या दो मील दूर दोनों तरफ, दोनों रोड के साइड्स पे फिशरमैन विलेजेस थे, फिशिंग विलेजेस थे, यानी कि वो छोटे-छोटे गांव थे जहाँ पे फिशरमैन मछुआरे रहा करते थे। लेकिन एक्चुअली जिस लोकेशन पे घर था डॉक्टर सदाओ का, वहाँ कोई फिशिंग विलेजेस नहीं थे, वहाँ से काफ़ी दूर थे। तो वो सोचे कि आसपास कोई फिशिंग विलेज भी नहीं है, दैट मीन्स ये फिशरमैन कैसे आया यहाँ पे। और आसपास क्या था, बिल्कुल खाली अंधेरा था, सुनसान एरिया था जहाँ पे वो लोग रहते थे, और वहाँ पे डेंजरस रॉक्स थे, यानी कि पानी का जो लहरें हैं वहाँ पे क्या थी, बहुत नुकीले पत्थर थे।
The surf beyond the beach was spiked with rocks. Spiked का मतलब कवर्ड विथ शार्प पॉइंट्स, बहुत पॉइंटेड शार्प्स, बहुत पॉइंटेड और नुकीले पत्थर थे वहां पर। Somehow the man had managed to come through them. He must be badly torn. Badly torn यानी कि इंजर्ड, बहुत बुरी तरह जख्मी। तो सदाओ ने, डॉक्टर सदाओ और उनकी वाइफ सोच रहे थे कि ये जो आदमी है ये इन लहरों को क्रॉस करते हुए और इन नुकीले स्पाइक्ड स्टोन्स को क्रॉस करते हुए आया है, भैया इसका मतलब तो ये है कि बहुत बुरी तरह जख्मी हो चुका होगा, क्योंकि इतने नुकीले पत्थर उसको लगे होंगे definitely. They saw when they came toward him that indeed it was so. Indeed का मतलब होता है ट्रूली, यानी सच में। तो जैसे ही वो पास पहुंचे उस आदमी के, उन्होंने देखा कि एक्चुअली उसको बहुत लगी है उन नुकीले पत्थरों की वजह से, इसी वजह से उसकी पूरी बॉडी में से ब्लड निकल रहा है। The sand on one side of him had already a stain of red soaking through. A stain of red का मतलब होता है ब्लड स्टेन, खून के धब्बे। तो ये उन्होंने देखा कि वाकई इसको लगी, इसी वजह से जो बीच पे जितनी सैंड है वहाँ खून के धब्बे हैं इसके ब्लड के। दैट मीन्स इसको उन स्पाइक्ड स्टोन से बहुत तेज लगी है। He is wounded, Sadao exclaimed. He made haste to the man who lay motionless in his face in the sand. तो सदाओ बोलते अरे इसको तो बहुत चोट लगी, और वो इस मोशनलेस मैन, मोशनलेस यानी कि ही इज नॉट मूविंग, वो एक जगह पर पड़ा हुआ है क्योंकि वो जख्मी है, ही इज वुंडेड. तो उसका चेहरा जो है वो सैंड की तरफ है, वो मुंह के बल गिरा हुआ है। तो अब तक चेहरा नहीं देखा हैना और सदाओ ने, तो वो कहते हैं अरे बाप रे इसको तो बहुत चोट लगी है। An old cap stuck to his head soaked with sea water. एक पुरानी सी कैप उसके सर में लगी हुई थी, वहां पे उसको पहनी हुई थी, जिसमें पूरा पानी भर चुका था। He was in wet rags of garments. Rags यानी कि फटे पुराने कपड़े। तो उसने जो कपड़े पहने थे वो पूरे फटे पुराने हो चुके थे। हो सकता है वो इन नुकीले पत्थरों को क्रॉस करके आया तो उसके कपड़े शायद फटे फट गए हैं, और जो इसके गारमेंट्स हैं पूरे गीले हैं क्योंकि वो पानी से आए हैं। Sadao stopped, Hannah at his side and turned the man's head. They saw the face. और फाइनली सदाओ ने जैसे ही उस इंसान को पलटा और सदाओ और हैना ने उनका चेहरा देखा तो दोनों शॉक हो गए कि अरे ये कौन है। A white man, Hannah whispered. तो हैना ने धीरे से बोला कि ये तो एक वाइट मैन है। वाइट मैन यानी कि ये एक अमेरिकन है। अमेरिकन बहुत फेयर होते हैं, बहुत गोरे होते हैं, इसलिए उनको हम वाइट कहते हैं। तो वो कहती है he is a white man, ये तो एक अमेरिकन है, ये तो मतलब हमारा दुश्मन है। Second world war time, world war के टाइम की बात है, तो जापान का दुश्मन हुआ अमेरिका। तो कहती है ये तो वाइट मैन है, यानी ये तो हमारा दुश्मन है।
Yes, it is a white man. The wet cap fell away and there was his yellow, wet yellow long hair, long as though for many weeks it has not been cut, and upon his young and tortured face was a rough yellow beard. He was unconscious and knew nothing that they that they did for him. तो जब वेट कैप जो आधे उसके चेहरे पे कैप लगी हुई थी वो फाइनली उड़ गई हवा से, और फाइनली उन्होंने देखा कि जो बाल हैं उस अमेरिकन के वो काफ़ी येलोइश हैं। आपने अगर अमेरिकन्स के बाल और उनकी बियर्ड, उनकी दाढ़ी देखी होगी तो काफ़ी येलोइश गोल्डनिश कलर की होती है, इनको हम ब्लॉन्ड भी कहते हैं। तो ये अमेरिकन्स के हेयर कलर यूजुअली ऐसा ही होता है। तो उन्होंने देखा कि उसके लंबे लंबे येलोइश बाल हैं, दाढ़ी भी काफ़ी लंबी है और बाल इतने लंबे हैं, इतने गंदे हैं कि ऐसा लग रहा है बहुत दिनों से इनको कट नहीं किया उसने। ऑल्सो जो उसका फेस था वो काफ़ी टॉर्चर्ड लग रहा था, यानी कि ऐसा चेहरा जिस पर बहुत अत्याचार किया, यानी इसको किसी ने बहुत मारा है, इस पर किसी ने बहुत जुल्म किया है। और वो इंसान अनकॉन्शियस था, यानी कि बिल्कुल बेहोश था, उसको बिल्कुल नहीं पता था कि उसके आसपास कौन खड़ा है और उसके साथ क्या हो रहा है। Now Sadao remembered the wound and with his expert fingers he began to search for it. Blood flowed freshly at his touch. अब सदाओ सब कुछ भूल गया कि एनिमी है कि क्या, अब क्योंकि वो एक्सपर्ट है, वो एक सर्जन है, एक डॉक्टर है, तो उसकी हमेशा आदत है कि जैसे ही कोई पेशेंट उसके सामने आता है तो वो हाथ से उसकी बॉडी पर टच करता है और देखता है कि चोट आखिर लगी कहाँ है, कहाँ से खून निकल रहा है। तो बस अपने एक्सपर्ट फिंगर से वो टच करने लगा कि ब्लड निकल कहाँ से लग, ल, निकल कहाँ से रहा है। और जैसे ही उसने टच किया तो ब्लड फ्रेशली फ्लो होने लगा, यानी और खून उसकी बॉडी से निकलने लगा। On the right side of his lower back, Sadao saw that a gun wound had been reopened. जैसे ही सदाओ ने देखा उसके कमर के राइट साइड नीचे लोअर बैक, जहाँ पे हमारी बेसिकली किडनी एरिया होता है, उस कमर के साइड में राइट साइड में उसने चेक किया कि एक बंदूक की गोली का निशान है जो शायद रीओपन हो गया, यानी कि खुल गया है, वो चोट खुल गई जिसमें से बार बार ब्लड निकल रहा है। The flesh was blackened with powder. जहां उसको बुलेट लगी है, जहां उसको गोली लगी थी, वहां से एक ब्लैक कलर का पाउडर निकल रहा है। तो इससे सदाओ ने ये चीज़ गेस करी कि इसको जब गोली लगी होगी तो इसने अपनी, अपना खून रोकने के लिए इसने कुछ ब्लैक कलर का पाउडर यूज़ किया है उस जख्म को भरने के लिए, और इसीलिए वहां से ब्लैक कलर का पाउडर निकल रहा है इसकी चोट में से। Sometime not many days ago the man had been shot and he had not been tended. तो उसने सोचा कि ये जो चोट है इसको कुछ ही दिन पहले लगी है और इस चोट का किसी ने टेंड नहीं किया, यानी कि केयर नहीं किया, किसी ने इसका ट्रीटमेंट नहीं किया, इसीलिए चोट में से इतना ब्लड निकल रहा है। It was bad chance that the rock had struck the wound. और बिल्कुल सही गेस किया सदाओ ने कि इसने अपनी चोट को ब्लैक पाउडर से भर दिया था जहां इसको गन लगी थी, लेकिन जब ये पानी में था तो नुकीले पत्थरों को क्रॉस करके आया होगा, जिस वजह से वो नुकीला पत्थर इस चोट में लग गया और इसकी जो ये चोट है, जो वुंड है, वो वापस खुल गई और फ्रेश ब्लड उसमें से निकल रहा है।
Oh, how he is bleeding, Hannah whispered again in a solemn voice. Solemn यानी कि सीरियस या कंसर्न्ड। तो हैना बोलती बाप रे कैसे ये ब्लीड कर रहा है, कैसा इतना सारा ब्लड इसकी बॉडी में से निकल रहा है, और वो बहुत सीरियसली बोलती है कि बाप रे बहुत ब्लड निकल रहा है इसके अंदर से। The mist screened them now completely and at this time of day no one came by. Screened यानी कि all three of them were hidden behind the mist and no one could see them here. तो हैना, उनके हस्बैंड डॉक्टर सदाओ और ये जो American, uh, person, American prisoner of war है, ये तीनों को मिस्ट यानी धुंध ने, फॉग ने पूरी तरीके से घेर लिया था और इस वक्त रात में उन्हें इन, इन तीनों को कोई नहीं देख पा रहा था। यानी कि वो लोग जापानीज थे और उनको कौन मिला था, एक दुश्मन, एक एनिमी, एक अमेरिकन पर्सन दिखा था वहाँ पे। और अगर कोई देख लेता तो ऑब्वियसली हैना और उसके हस्बैंड डॉक्टर सदाओ दोनों प्रॉब्लम में आ जाते। लेकिन ये, ये वो टाइम था जब कोई उन्हें नहीं देख सकता था क्योंकि रात हो रही थी एंड पूरा कोहरा, पूरा धुंधला छाया हुआ था, फॉग था, जिसकी वजह से वो तीनों किसी को भी दिखाई नहीं पड़ रहे थे। The fishermen had gone home and even the chance beach combers would come, would have considered the day at the end. आज अब बीच कॉम्बर्स कौन होते हैं? ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, he is a beach comber. Beach comber is a vagrant who makes living by searching beaches for articles of value and selling them. ये क्या करता है, जब थोड़ी सी शाम रात हो रही होती है तो बीच कॉम्बर्स ऐसे भटकते हुए लोग होते हैं, ये बीच पर चले जाते हैं और कोई वैल्यूएबल, कोई काम की चीज़ उनको बीच पे दिखती है तो वो लोग रोज़ इकट्ठा करते हैं और फिर बेच के आ जाते हैं मार्केट में, तो उनको कुछ पैसे मिल जाते हैं। तो ये बीच कॉम्बर्स होते हैं। सो, ये वो टाइम था जब इन तीनों को कोई नहीं देख रहा था क्योंकि फिशरमैन घर जा चुके थे, रात हो गई थी और बीच कॉम्बर्स का भी दिन का काम खत्म हो गया था, यानी कि उनका भी डे एंड हो गया था, वो भी चले गए थे अपने घर। तो उस बीच पे सिर्फ ये तीनों थे और धुंधला था तो इन तीनों को कोई नहीं देख पा रहा था। What shall we do with this man? Sadao muttered, but his trained hands seemed of their own will to be doing what they could to stanch the fearful bleeding. Muttered यानी कि speak in a low voice, धीरे से कुछ बोलना। तो क्या बोला यहाँ पर डॉक्टर सदाओ ने? धीरे से उसने अपनी वाइफ हैना से पूछा कि इस आदमी का क्या किया जाए। और क्योंकि वो ट्रेंड है, उनको आदत है कि जब पेशेंट सामने आता है तो वो टच करके देखें, कुछ ना कुछ उसको ट्रीटमेंट करते रहें उसको ठीक करने के लिए, तो वो कंटिन्यूसली उसको टच करके भी देख रहे थे। And he could stanch the fearful bleeding. Stanch का मतलब यानी कि स्टॉप और restrict the flow of blood from a wound. तो वो कुछ ना कुछ बार बार उसको टच कर रहे थे, उसको कोशिश कर रहे थे कि जिस चोट में से ब्लड निकल रहा है उस चोट को वो उस चोट में से ब्लड निकलना स्टॉप कर दें। तो that is the meaning of stanch.
He packed the wound with a sea moss that strewed the beach. The man moaned with the pain in his stupor, but he did not, he was not awakened. Sea moss क्या होता है? ये जो आप मेरी पिक्चर देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पे, ये एक सी मॉस है, अ काइंड ऑफ सी वीड। एक सी वीड एक छोटा सा प्लांट है जो बीचेस पे पानी में से उगता है। स्ट्रूड क्या होता है? कोई ऐसी चीज जो किसी जगह पे फैली हुई हो अनस्टेडिली, जैसे सी मॉस एक जंगली पेड़ है तो ये फैला हुआ रहता है, यानी कि बिल्कुल स्कैटर्ड तरीके से ये बिखरा हुआ रहता है और उगता है एक बीच पर। मोन्ड यानी कि अ लो क्राई इन पेन, यानी कि आप होश में नहीं हो लेकिन आप अपने मुंह से आवाजें निकाल रहे हो। क्यों? क्योंकि आप पेन में हो, बहुत दर्द में हो। स्टूपर, स्टूपर का मतलब होता है स्टेट ऑफ अनकॉन्शियसनेस, एक ऐसी सिचुएशन जब आप बेहोशी के हालत में हो। तो डॉक्टर सदाओ ने क्या किया, जो इसकी चोट थी जहाँ पे गोली लगी थी, जहाँ से ब्लड निकल रहा था, उन्होंने ये एक सीमॉस निकाला और उठा के उसको फिल कर दिया, यानी कि भर दिया इसकी चोट में, ताकि ब्लड रुक जाए उसकी बॉडी से, ब्लड निकलना रुक जाए। और ये जो आदमी है, he was moaning in pain, यानी कि ये बेहोशी की हालत में बहुत तकलीफ हो रही थी, इसको दर्द हो रहा था, जिसकी वजह से ये धीरे धीरे आवाज़ निकाल रहा था और रो रहा था शायद, लेकिन अभी भी ये होश में नहीं है। The best thing that we could do, do what we put him back in the sea, Sadao said, answering himself. तो सदाओ अपने आप से बातें कर रहा है वहां खड़े होकर, वो अपने आप से कह रहा है जो बेस्ट चीज़ हम इस आदमी के साथ कर सकते हैं वो है वापस ये जहाँ से पानी से आया इसको वापस पानी में डाल दो, क्योंकि ये एक दुश्मन है, ये एक अमेरिकन है। Now that the bleeding was stopped for the moment, he stood up and dusted the sand from his hands. क्योंकि अब वो झुक के उसको ट्रीट कर रहा था पेशेंट को, अब क्योंकि ब्लड रुक गया है तो वो खड़ा हुआ और उसने सैंड वाले हाथ अपने हाथ मतलब जो है हैंड्स डस्ट कर लिए, जो सैंड लग रही थी उसके हाथ में उसने हटा दिया। Yes, undoubtedly that would be best, Hannah said steadily, but she continued to stare down the motionless man. तो हैना भी कहती है हाँ जो तुम कह रहे हो कि इसको वापस पानी में डाल देते हैं बिल्कुल सही रहेगा, लेकिन कंटिन्यूसली वो इस मोशनलेस मैन यानी कि एक ऐसा आदमी जो बिल्कुल जख्मी हालत में पड़ा हुआ है, जो बिल्कुल मूव नहीं कर रहा, उसको कंटिन्यूसली वो देख भी रही थी। If we sheltered a white man in our house, we should be arrested, and if we turned him over as a prisoner, he would certainly die, Sadao said. तो सदाओ ने हैना से बोला कि अगर हम इस आदमी की जान बचाएंगे, इसे अपने घर ले जाएंगे, तो पुलिस आके हम दोनों को अरेस्ट कर लेगी, क्योंकि हम एक अमेरिकन प्रिजनर को, एक अमेरिकन कैदी को जो हमारा दुश्मन है, उसको हमने घर में जगह दी, तो हमें हमें पुलिस अरेस्ट करके ले जाएगी, और अगर हमने इसको आर्मी वालों को दिया तो वो लोग तो इसको वैसे ही मार देंगे। तो इन दोनों कंडीशंस प्रॉब्लम तो है ही।
The kindest thing would be to put him back into the sea, Hannah said, but neither of them moved. They were staring with a curious repulsion upon the inert figure. Repulsion यानी कि स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, आप किसी चीज़ को जब बिल्कुल पसंद नहीं करते हो। इनर्ट यानी कि मोशनलेस, एक इंसान जो बिना हिले डुले जख्मी हालत में ज़मीन पर पड़ा हुआ है। तो हैना कहती है द बेस्ट चीज़ जो हम ये कर सकते हैं वो ये कि इसको सच में पानी में डाल देते हैं। लेकिन दोनों ने ऐसा कुछ करने का मूव नहीं किया। दोनों, हैना और सदाओ, दोनों में हिम्मत नहीं आई कि इसको उठाएं और वापस पानी में डाल दें। और वो लोग कंटिन्यूसली इस आदमी को ऐसे देख रहे थे जैसे पसंद नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि वो एक अमेरिकन था और ये बिल्कुल मोशनलेस पड़ा हुआ था, वो उनको कोई हार्म नहीं कर पा रहा था। What is he? Hannah whispered. There is something about him that looks American, Sadao said. He took up the battered cap. Battered यानी कि टोन, फटी पुरानी। अब हैना बहुत इरिटेट हो जाती है, वो कहती क्या है ये इंसान, समझ नहीं आ रहा इसका हम क्या करें, पानी में फेंके कि अपने घर ले जाएं या आर्मी वालों को दे, क्या करें, हर सिचुएशन में हमें हमें प्रॉब्लम हो रही है। तो ये आदमी कहता है, जो ये सदाओ जो है डॉक्टर, वो कहता है कि इसका चेहरा देख के तो ये अमेरिकन ही लग रहा है, कोई दूसरी कंट्री का गोरा नहीं दिख रहा है, ये तो अमेरिकन ही लग रहा है। और जो इसकी फटी पुरानी कैप, यहाँ बैटर्ड कैप, यहाँ पे जो टोपी रखी है, उसको देख के मैं ऐसा गेस कर सकता हूँ। Yes, they're almost gone, was a faint lettering. A sailor, he said, from an American warship. He spelled it out, US Navy, यानी United States of America. The man was a prisoner of war. तो जैसे ही कैप उठाई, टोपी उठाई सदाओ ने उसकी, तो उस पर बहुत हल्के फुल्के फेंट यानी कि हल्के हल्के ऐसे लेटर्स लिखे थे, क्योंकि काफ़ी कुछ उस पर से मिट गया था, लेकिन इतना वो इजीली पढ़ सकते थे कि इस कैप पे लिखा है यूएस नेवी, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की नेवी, नेवी का सेलर है ये इंसान। और ये पक्की बात है कि ये एक प्रिजनर ऑफ वॉर है, यानी कि हो सकता है कि इस इंसान की एक शिप हो, ये लोग पानी में कहीं सेल करके जा रहे हो और ये शिप अमेरिकन की शिप हो, वहीं जापानीज शिप आ गई हो और उन लोगों ने इन पर अटैक किया और इनके और अमेरिकन ने जापानीज शिप पर अटैक किया और जितने सॉरी जापानीज ने अमेरिकन शिप पर अटैक किया और इस अमेरिकन सेलर को क्या किया, प्रिजनर बना दिया, यानी कि अपना कैदी बना दिया। क्यों कैदी बनाया? क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम चल रहा था, अमेरिकन एंड जापानीज दोनों एनिमीज थे। तो इसे ऐसे ये कैप देख के इन लोग को फाइनली श्योरिटी मिली कि ये सेलर है और इसको कैदी बना लिया था। He has escaped, Hannah cried softly, and that is why he is wounded. तो हैना कहती है और इसको कैदी बना लिया था और शायद ये एस्केप कर गया है, ये उनकी कैद से भाग गया है, तभी उसको पकड़ने के लिए इन लोगों ने इसको मारा है, बंदूक मारी है, गोली मारी है और इसको इसी वजह से ये इतना जख्मी है, इतना वुंडेड है।
In the back, Sadao agreed. In the back यानी कि इसी वजह से इसको बैक में, पीछे पीठ पर, लोअर बैक पे इसको गोली लगी, क्योंकि जब कोई भागता है तो गोली कोई मारता है तो ऑब्वियसली बैक में लगती है। तो कहता है इसी वजह से इसको पीठ में गोली लगी क्योंकि वहां से हो सकता है भागने की कोशिश कर रहा और उसको जापानीज ने बंदूक मारी होगी। They hesitated looking at each other. Then Hannah said with resolution, come, we able to put him back into the sea. तो रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है? एक फर्म डिसीजन, यानी कि अपने इरादे में पक्का होना। दोनों बहुत घबरा गए कि मतलब ये भागा हुआ कैदी है और एक दूसरे को देखने लग गए, हैना और सदाओ। और हैना फाइनली रेजोल्यूशन से बहुत फर्मली कहती है चलो इसको तो वापस पानी में डाल देते हैं। If I am able, are you? Sadao asked. No, Hannah said, but if you can do it alone. तो सदाओ कहता है कि अगर मैं इसको फेंकना चाहूंगा, मैं कोशिश करता हूँ, तो क्या तुम मेरा साथ दोगी, तुम इसको मेरे साथ पानी में फेंकोगी? तो हैना कहती नहीं, मैं तो उसको उठा के पानी में नहीं फेंक पाऊंगी, ये काम तो तुम्हें अकेले ही करना पड़ेगा। सदाओ हेजिटेटेड अगेन, तो सदाओ भी घबरा गए कि कैसे किसी को उठा के पानी में डाल दें और मार डाले उसको। The strange thing is, he said, that if the man were whole, I could turn him over to the police without difficulty. I care nothing for him. He is my enemy. All Americans are my enemy. तो सदाओ हैना से बहुत अजीब चीज़ कहता है। वो कहता है अगर ये आदमी होल होता, यानी बिल्कुल ठीक होता, चुस्त तंदुरुस्त होता, इस तरीके से जख्मी नहीं होता, बेहोश नहीं पड़ा होता मेरे सामने, तो तो मैं इसको उठा के डायरेक्ट आर्मी को दे देता कि जाओ इसको ले लो। क्यों? क्योंकि एक अमेरिकन है और ये मेरा एनिमी है, ये कोई मेरा दोस्त तो है नहीं कि जिसकी मैं मदद करूं। लेकिन क्योंकि ये ज़ख्मी है, ये चोटिल है, इसको बहुत सारी इंजरीज आई हुई हैं, मैं इसको अमेरिकन आर्मी को नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि ये ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो एक डॉक्टर है, एक सर्जन है, इनका काम है लोगों की जान बचाना, ना कि लोगों को, लोगों को डेथ की तरफ ले जाना। तो इसीलिए ये थोड़ा सा कंफ्यूज है और वो सोचते हैं कि मैं इसको ठीक करूँ, ये ज़ख्मी हालत में, और मेरे सामने आज तक जो भी पेशेंट आया मैंने उसकी मदद करी, उसकी जान ही बचाई है। तो इसीलिए वो कंफ्यूज थे कि मैं क्या करूँ, अगर ये ठीक होता तो दे देता, ठीक नहीं है तो अब मेरे को उसकी मदद करनी पड़ेगी। तो ऐसा सदाओ बोलते हैं। And he is only a common fellow. You see how foolish his face is, but since he is wounded. तो सदाओ कहते हैं कि ये एक कॉमन इंसान ही, एक नॉर्मल इंसान ही है, और इसकी शक्ल देखो कितना फूलिश दिख रहा है, कितना बेवकूफ़ दिख रहा है, लेकिन ये इस वक्त वुंडेड है, यानी इसको चोट लगी हुई है, मैं इसको इस हालत में नहीं छोड़ सकता। You also cannot throw him back to the sea, Hannah said. Then there is only one thing to do, we must carry him into the house. तो हैना कहती है तुम इसको ऐसे भी नहीं छोड़ सकते, तुम इसको पानी में वापस डाल भी नहीं सकते, तो इसको ऐसे कैसे छोड़ें, एक काम करते हैं, इसको अपने घर ले चलते हैं।
But the servants, Sadao inquired. तो स-, सदाओ पूछता है इसको घर ले जाएंगे तो सर्वेंट्स जो सारे नौकर हैं वो क्या बोलेंगे कि हम एक, अ, अमेरिकन को, एक दुश्मन को ले आए हैं घर पे। We must simply tell them that we intend to give him to the police, as indeed we must, Sadao. We must think of the children of and your position. It would be endanger all of us if we did not give this man over a prisoner of war. तो हैना कहती है कि हम जब घर चलेंगे तो हम बोलेंगे सर्वेंट्स को कि हमारा इंटेंशन ये है कि हम इस पहले जख्मी आदमी को ठीक करें और फिर इसको हम पुलिस के हवाले कर देंगे, जो कि हम सच में करेंगे भी। वो सदाव से कहती है कि हम ऐसा ही करेंगे सदाव। क्यों? क्योंकि हमें बच्चों के बारे में सोचना चाहिए और तुम्हारी पोजीशन, तुम कितने बड़े डॉक्टर हो, सर्जन हो, लोगों को पता चलेगा कि इन्होंने एक घर में एक दुश्मन को रखा है तो तुम्हारी पोजीशन, तुम्हारी इमेज पे कितना फर्क पड़ेगा। और ये हम सबके लिए डेंजर भी है, लोग हमारे ऊपर, हमारे ही लोग हम पर अटैक करेंगे, हमारे घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो हमें सब चीज़ों के बारे में सोचना है। सर्टनली सदाओ एग्रीड। तो सदाओ कहता है हाँ ठीक कह रही हो तुम, हम ऐसा ही करेंगे, इसको, इसको पहले इसकी, अ, ट्रीटमेंट करेंगे फिर इसको आर्मी को दे देंगे। I would not think of doing anything else. Thus agreed. Together they lifted the man. तो सदाओ कहता है हाँ इसके अलावा मुझे और कुछ समझ भी नहीं आ रहा इस वक्त, यही सही ऑप्शन, हम ऐसा ही करेंगे। और दोनों ने उस आदमी को अपने कंधे पे उठाया और उसे अपने घर ले गए। He was very light, like a fowl that had been half starved for a long time until it is only feathers and skeleton. Fowl क्या होता है? A cock, एक मुर्गा। ओके, तो जैसे ही उसको हैना और, अ, अ, सदाओ डॉक्टर ने उठाया तो वो बहुत हल्का फील हो रहा था, बहुत लाइट वेटेड फील हो रहा था। वो एक ऐसे मुर्गे की तरह फील हो रहा था जिसमें सिर्फ हड्डियां हैं, उसके स्केलेटन और उसके सिर्फ पंख हैं, फेदर्स। क्यों? क्योंकि शायद इस इंसान ने बहुत दिन से कुछ खाया नहीं है, इसे बहुत टॉर्चर किया है जापानीज आर्मी ने, और ये बहुत वीक है, इसको चोट भी लगी है, तो इसका वेट शायद बहुत कम है। So his arms hanging, they carried him up to the steps into the side door of the house. और जब वो इसे इस तरीके से ऊपर ले जा रहे थे तो उसके हाथ, उसके आर्म्स बिल्कुल नीचे की तरफ ऐसे हैंग हो रहे थे और वो ऊपर की तरफ सीढ़ियां चढ़ के इसको ऊपर एक रूम में ले गए अपने घर में। This door opened into a passage and down the passage they carried the man towards the empty bedroom. तो बस एक रास्ते से एक पैसेज के थ्रू उनके घर में वो ले गए और एक बेडरूम में उसको ले गए। ये बेडरूम बिल्कुल एम्प्टी था, बिल्कुल खाली था। It had been the bedroom of Sadao's father and since his death it had not been used. They laid the man on the deeply matted floor. Matted floor यानी कि जो कमरे की ज़मीन थी वो मैटेड थी, यानी पूरी ज़मीन जो थी उसमें मैट्स, चटाइयाँ बिछी हुई थी, कोई चेयर, कोई बेड, कुछ नहीं था वहाँ पे। तो जिस बेड में सदाओ और हैना इसको ले गए, ये सदाओ के फादर का रूम हुआ करता था और जब से सदाओ के फादर की डेथ हुई इस रूम को किसी ने भी यूज़ नहीं किया है। इस पूरे रूम में चटाइयाँ, मैट्स बिछी हुई थी और वहीं पर ये लोग इसको ले गए।
Everything here had been Japanese to please the old man who would never in his own home sit on a chair or sleep in a foreign bed. तो ये कमरा proper Japanese style, traditional Japanese style में डिजाइन किया हुआ था। क्यों? क्योंकि ये सदाओ के फादर का रूम था जो कि बिल्कुल ट्रेडिशनल जापानीज थे, तो उन्हीं के हिसाब से ये रूम सेट किया गया था। यहाँ पे कोई चेयर नहीं थी, कोई बेड नहीं था, बिस्तर भी नहीं था, कुछ नहीं था यहाँ पे। Hannah went to the wall cupboards and slid back a door and took out a soft quilt. She hesitated. तो हैना ने क्या किया, जो दर, जो दीवारें हैं, दीवारों में ही दरवाजे थे और उनके वार्डरोब्स जो थे ऐसे दीवारों में थे, तो उसने क्या किया, उस दीवार से दरवाज़ा खोला और अंदर से एक सॉफ्ट क्विल्ट, यानी कि एक बहुत सॉफ्ट अच्छी क्वालिटी का क्विल्ट, रजाई निकाली उसने। और ये रजाई उस वुंडेड इंसान को ओढ़ने से पहले, पहनाने से पहले वो काफ़ी हिचकिचा रही थी। क्यों? The quilt was covered with flowered silk and the lining was pure white silk. He is so dirty, she murmured in distress. अब जो रजाई थी वो बहुत अच्छी क्वालिटी की थी, उस पर ब्यूटीफुल फ्लावर्स बने हुए थे और अंदर की जो लाइनिंग थी वो प्योर वाइट कलर की लाइनिंग थी। और ये इंसान जो था वो बहुत डर्टी था, ब्लड निकल रहा था उसके अंदर से। तो हाना बहुत कहती है अरे ये कितना गंदा है, मतलब मैं इसको रजाई पहनाऊंगी तो ये रजाई भी गंदी हो जाएगी। Yes, he had better be washed, Sadao agreed. If you will fetch hot water I will wash him. तो सदाओ कहता है हाँ तुम ठीक कह रही हो, अगर हम ये रजाई इसको पहनाएंगे तो ये गंदी हो जाएगी। बेटर ये होगा कि पहले हम इसको थोड़ा सा गर्म पानी से वॉश करें, थोड़ा इसको क्लीन करें ताकि ब्लड और गंदगी इसकी बॉडी से निकल जाए। तो वो कहता है हैना से तुम जल्दी से मेरे लिए थोड़ा सा गर्म पानी फेच कर लो, यानी कि ले आओ किचन से मेरे लिए पानी गर्म करके, तो मैं इसको क्लीन कर देता हूँ। I cannot bear for you to touch him, she said. We shall have to tell the servants he is ill. I will tell Yumi now. She can leave the children for a few minutes and she can wash him. तो हैना कहती कि मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा कि तुम इस गंदे आदमी को और इस एनिमी को तुम वॉश करो या इसका ब्लड क्लीन करो, मैं सर्वेंट्स को बोल देती हूँ वो लोग कर लेंगे। और वो कहती है मैं यूमी को बोलती हूँ, यूमी उनकी सर्वेंट है जो उसके बच्चों को संभालती है। तो कहती है मैं यूमी को बोलूँगी वो बच्चों को थोड़ी देर के लिए सुला के आ जाएगी और वो इसको आके यहाँ पे क्लीन करेगी, तुम मत करो। Sadao considered a moment. Let it be so, he agreed. तो सदाओ कहता है ठीक है बुला लो यूमी को। You tell Yumi and I will tell the others. तो वो कहता है कि तुम जाओ यूमी को बताओ कि घर में एक एनिमी है, एक अमेरिकन है जो इस हालत में और तुम्हें क्लीन करना है, और मैं जाके दूसरे सर्वेंट्स को बताता हूँ जो कि गार्डनर है, घर का उनका कुक है। तो कहता है तुम यूमी को बताओ, मैं दूसरे सर्वेंट्स को जाके इन्फॉर्म करके आता हूँ।
But the utter pallor of the man's unconscious face moved him first to stoop and feel his pulse. Pallor का मतलब क्या होता है? एन अनहेल्दी पेल अपीयरेंस, एक ऐसा चेहरा जो बिल्कुल पीला हो गया है क्योंकि उसके अंदर ब्लड नहीं है। स्टूप यानी बेंड फॉरवर्ड, ये जो, अ, स्टूप यानी कि जब आप बिल्कुल ओकड़ू बैठते हो और स्टूप करते हो यानी कि अपने घुटने मोड़ के ज़मीन पे बैठते हो, उस पोजीशन को हम स्टूप पोजीशन कहते हैं। पल्स यानी कि किसी की heart beat. So doctor Sadao servants को इन्फॉर्म करने से जाने से पहले इस, अ, इस इंसान का चेहरा देखते हैं, काफ़ी पेल बिल्कुल, अ, हो रहा था, पीले रंग का हो रहा था इसका फेस। क्यों? क्योंकि इसकी बॉडी में से बहुत सारा ब्लड लॉस हो गया था। और फिर उसने झुककर पहले तो, क्योंकि वो ज़मीन, ज़मीन पे ही लेटा था मैट पे, तो वो झुका नीचे और उसने इसकी पल्स चेक करी। जो हाथ में हम ऐसे पल्स चेक करते हैं ना डॉक्टर्स, तो कहता है उसने पल्स चेक करी कि जिंदा है कि नहीं है, तो ये वो पहले चेक कर रहा था doctor Sadao. It was faint but it was there. He put his hand on the man's cold breast. The heart was, heart too was yet alive. Faint यानी कि वेरी लाइट, बहुत कम। तो डॉक्टर कहते हैं कि पल्स चेक करके कि हाँ हल्की हल्की पल्स है पर है, दैट मीन्स इंसान जिंदा है। फिर उन्होंने उसके चेस्ट को चेक किया तो हार्ट बीट भी थी, दैट मीन्स हार्ट अंदर है, धड़क रहा है दिल, यानी कि इंसान जिंदा है। He will die unless he is operated on, Sadao said, considering the question is whether he will not die anyway. तो सदाओ कहता है कि अगर इसका जल्द से जल्द ऑपरेशन नहीं किया गया तो ये मर जाएगा। तो वो कहते हैं कि अगर ऑपरेशन नहीं किया तो ये मर जाएगा, और अगर ऑपरेशन करते वक्त ये मरा तो ये वैसे भी मर जाएगा। यानी कि ऑब्वियसली अगर आपने एक ऐसे इंसान का ऑपरेशन नहीं किया तो वो मर जाएगा, लेकिन अगर ऑपरेशन करते वक्त वो इंसान इस ऑपरेशन को बर्दाश्त नहीं कर पाया तो वो वैसे ही मर जाएगा बीच ऑपरेशन में, तो ये तो पॉसिबिलिटी है। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि इसकी हालत इतनी ख़राब है कि ऑपरेशन नहीं किया तो मर जाएगा, और ऑपरेशन करते वक्त भी ये मर सकता है। Hannah cried out in fear, don't try to save him, what if he should live? तो हैना डर जाती है, वो कहती है इसको बचाने की कोशिश मत करो तुम सदाओ, अगर ये जिंदा रहा तो क्या होगा, यानी कि अगर जिंदा हुआ, ये डेंजरस हुआ हम लोगों के लिए, हमें कुछ इसने हार्म पहुंचाया तो। What if he should die, Sadao replied. He stood gazing down on the motionless man. तो वो इस आदमी को घूरता और कहता है हैना से कि अगर ये मर गया तो फिर क्या करोगी? दोनों कंडीशंस में कोई हमारे घर मर रहा है, प्रॉब्लम तो हमारे घर पे ही आ रही है ना। तो दोनों बेचारे बहुत कंफ्यूज्ड हैं। This man must have extraordinary vitality or he would have been dead by now. Vitality यानी कि एनर्जी, लाइफ। तो डॉक्टर सदाओ हैना से कहते हैं कि इस आदमी के अंदर तो ऐसा लग रहा है कोई एक्स्ट्रा वाइटैलिटी है, यानी कोई एक्स्ट्रा एनर्जी, कोई एक्स्ट्रा जान है जिसकी वजह से ये अब तक जिंदा है, क्योंकि ये जिस तरीके से जख्मी है, जो इसको चोटें लगी हैं, इतने में तो कोई भी मर जाता है, लेकिन इसने ये सब चीज़ें बेयर करी और ये अभी तक जिंदा है। तो ये देख के डॉक्टर सदाओ हैरान है।
But then he was very young, perhaps not yet 25. तो डॉक्टर फिर इसकी एज, इसके चेहरे को देख के इसकी एज गेस करते हैं, कहते हैं ये शायद 25 साल से ज़्यादा का नहीं है। You mean die from the operation, Hannah asked. Yes, Sadao said. तो डॉक्टर, तो हैना पूछती कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है कि हो सकता है ऑपरेशन करते टाइम ये मर सकता है? तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं हाँ, कि हो सकता है जब मैं ऑपरेशन कर रहा हूँ तो ये मर जाए क्योंकि इसकी हालत बहुत सीरियस है, लेकिन क्योंकि ये बेयर करके बैठा है, ये शायद 25 साल का है, ये एडल्ट है, इसमें सहने की ताकत ज़्यादा है, तो शायद ये अब तक होल्ड करके बैठा है, जिंदा है, लेकिन ऑपरेशन करते वक्त हो सकता है कि ये मर जाए। Hannah considered this doubtfully and when she did not answer, Sadao turned away. तो हैना उसकी बात सुनती है और कुछ रिप्लाई नहीं करती, और जब हैना कुछ रिप्लाई नहीं करती तो सदाओ मुड़, मुड़ जाता है, टर्न हो जाता है। At any rate something must be done with him, he said, and first he must be washed. तो सदाओ कहता है कि किसी भी कंडीशन में इसके साथ कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ तो मतलब इसके साथ करना पड़ेगा। और वो क्या करना पड़ेगा, पहली चीज़ तो इसको पहले वॉश करो क्योंकि इसकी पूरी बॉडी पे ब्लड है, सैंड लगी हुई है, ये इतना डर्टी हो रहा है, तो पहली चीज़ तो हमें एनी कंडीशन में इसको वॉश करना पड़ेगा पूरा। He went quickly out of the room and Hannah came behind him. She did not wish to be left alone with the white man. He was the first she had seen since she left America, and now he seemed to have nothing to do with those whom he had known there. तो जैसे ही सदाओ कमरे के बाहर गया, हैना भी उसके पीछे पीछे चली गई क्योंकि उसकी बिल्कुल इच्छा नहीं थी कि वो अकेले इस वाइट मैन के साथ कमरे में रहे। क्यों? क्योंकि वो एक एनिमी है और वो इस हालत में है कि उसको देख के डर लग रहा है, उसकी पूरी बॉडी से ब्लड भी निकल रहा था। ऑल्सो हैना उससे इसलिए चिढ़ रही है, क्यों? क्योंकि अमेरिका से वापस आने के बाद ये पहला ऐसा अमेरिकन है जिसको वो देख रही है। ऐसा लग रहा है कि उसको अमेरिकन से कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि here he was her enemy, a menace living और डेड। मिनेस यानी कि किसी इंसान से जब हमें डेंजर होता है, कोई खतरा होता है। तो उसको वैसे तो अमेरिकन से कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि वो इतना टाइम अमेरिका में स्पेंड करके आई है, अपनी पढ़ाई करके आई है, लेकिन जब से वो अमेरिका से वापस लौटी है, ये पहला ऐसा इंसान है, अमेरिकन इंसान, जो उसको दिखाई पड़ा है और ऐसा लग रहा है कि इस, इस, इस इंसान से इसका कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो उसका एनिमी है, वो एक अमेरिकन है जो कि जापान का एनिमी है, तो ये उसका भी दुश्मन हुआ। और चाहे ये जिंदा है या चाहे वो डेड है, ये खतरा तो था उन लोगों के लिए, क्योंकि जिंदा होगा तो हो सकता है उनको ही मार दे, मर जाएगा तो ये इसकी डेड बॉडी को कहाँ करेंगे, दुनिया को क्या बोलेंगे कि हम अपने घर में एक अमेरिकन को लाए थे जो कि एनिमी था। तो हर कंडीशन में ये इंसान इन लोगों के लिए एक खतरा तो बन चुका था।
She turned to the nursery and called Yumi. Nursery का मतलब क्या होता है? A room in a house for the special use of young children. तो इनके घर में एक छोटा सा रूम बना था जिसको नर्सरी कहते थे ये लोग। वहां पे ये यूमी नाम की बच्चों की केयर टेकर रहती थी और डॉक्टर हैना, डॉक्टर सदाओ और हैना के बच्चों की केयर करती थी। तो वो हैना आई और नर्सरी से बुलाया उसने यूमी, यूमी बाहर आओ। But the children heard her voice and she had to go in for a moment and smile at them and play with the baby boy, now nearly 3 months old. तो जैसे ही उसने यूमी को बुलाया तो बच्चों ने अपनी मम्मी की आवाज़ सुन ली तो वो रोने लग गए, तो उसको मजबूरन अंदर जाना पड़ा। थोड़ी देर बच्चों के साथ उसने खेला, बच्चों को गोदी में उठाया, उनके साथ स्माइल किया और फिर वो जो बच्चा था वो शांत हो गया जो कि 3 मंथ्स का था, इसका बेटा हैना का। Over the baby's soft black hair, she motioned with her mouth, Yumi, come with me. तो इस तरीके से जो डॉक्टर हैना है उसने बेबी को गोदी में लिया हुआ था और बेबी के सर पे जो छोटे छोटे ब्लैक हेयर उस पर ऐसे मोशन कर रही थी, यानी कि ऐसे she was उसको सहला रही थी उसके बालों को, और उसको प्यार करते वक्त, अपने बच्चे को नर्चर करते वक्त वो यूमी से कहती कि यूमी जल्दी से मेरे साथ आओ, मुझे कुछ बताना है। I will put the baby to bed, Yumi replied, he is ready. तो यूमी कहती है ठीक है मैं बेबी को बेड पे रख देती हूँ और फिर आती हूँ, he is ready. He is ready का मतलब क्या है कि baby is ready to sleep, यानी कि अब वो सो जाएगा, तो मैं बच्चे को सुला के आती हूँ, उसने हैना से बोला। She went with Yumi into the bedroom next to the nursery and stood with the boy in her arms while Yumi spread the sleeping quilts on the floor and laid the baby between them. तो नर्सरी के बाहर निकली यूमी और हैना दोनों, और पास में एक रूम था, वहाँ पे लेके गए बेबी को, और वहाँ पे जब तक हैना बेबी को ऐसे ऐसे खिला रही थी, सुलाने की कोशिश कर रही थी, तब तक यूमी ने पूरा बेड वगैरह लगाया, रज़ाई वगैरह निकाली और फिर अच्छे से कंफर्टेबली बच्चे को, बेबी को वहाँ पे उन दोनों ने सुला दिया। Then Hannah led the way quickly and softly to the kitchen. फिर हैना जल्दी जल्दी बाहर निकली किचन की तरफ और पीछे पीछे उसके यूमी गई। The two servants were frightened at what their master had just told them. और जैसे ही वो दोनों किचन में गई तो जो दूसरे दो सर्वेंट्स थे, गार्डनर और कुक, वो दोनों बहुत डरी हुई हालत में थे। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी डॉक्टर सदाओ जो कि उनके मास्टर थे, जो कि उनके मालिक थे, उन्होंने उनको सच्चाई बताई कि घर में एक अमेरिकन एनिमी है, इस हालत में हम उसको ठीक करने के लिए लाए हैं। तो ये सब सुन के ऑलरेडी वो दोनों बेचारे थोड़े से डरे हुए थे। The old gardener who was also a house servant pulled the few hairs on his upper lip. तो ये जो गार्डनर है वो उनका घर का नौकर भी है, घर के भी काम करता है। जैसे उसने डॉक्टर सदाओ की ये बात सुनी तो वो ऐसे अपने हाथ रख लिया उसने अपने चेहरे पर, अपने दाढ़ी के बाल तोड़ने लगा। वो इतना डर गया था, इतना घबरा गया था ये बात सुन के।
The master ought not to heal the wound of this white man, he said bluntly to Hannah. Bluntly यानी कि in a straight forward manner. जब आप बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्डली किसी को कोई जवाब दे देते हो, दैट मीन्स आप बहुत ब्लंटली बोल रहे हो उसको। तो जो गार्डनर है वो कहता है कि जो हमारे मास्टर हैं, जो डॉक्टर सदाओ है, उसको इस आदमी को ट्रीट नहीं करना चाहिए, यानी कि इसकी मदद नहीं करना चाहिए, इसको ठीक नहीं करना चाहिए। उसने डायरेक्टली ये बात किसको बोली? हैना को। The white man ought to die. First he was shot, then he then the sea caught him and wounded him with her rocks. तो जो गार्डनर है वो हैना से कहता है कि इस वाइट मैन, इस अमेरिकन दुश्मन को मरना ही पड़ेगा। सबसे पहले तो इसको जापानीज ने एक बुलेट मारी, यानी कि गन से शॉट किया, फिर उसके बाद ये वहां से भागा, फिर ये सी में, समुद्र में आ गया, और समुद्र में जो जापान के जो नुकीले पत्थर हैं उन्होंने इसको मारा, तो इस तो इसकी ये हालत हो गई। If the master heals what the gun did and what the sea did, they will take the revenge on us. Revenge यानी कि बदला। ओके, तो यहाँ पे जो गार्डनर है, जो नौकर है, वो थोड़ा सा सुपरस्टिशियस, बहुत ही वहमी हो रहा है, और वो हैना से कहता है कि जापान की जो बंदूकें हैं, जो जापान की निशानियां हैं, और सी, ये जो समुद्र है, समुद्र में जो नुकीले पत्थर है, जो जापान की निशानियां हैं, जब बंदूक की गोली ने और जब इन नुकीले पत्थरों ने इस दुश्मन को, इस अमेरिकन को नहीं बख्शा, इसको मारने की कोशिश करी, तो ये जो हमारे मास्टर हैं जो कि खुद जापानीज हैं, वो ऐसा कैसे कर सकते हैं, वो उसको कैसे बचा सकते हैं? जब नेचर चाहता है कि ये दुश्मन मरे, तो मास्टर इस नेचर के अगेंस्ट क्यों जा रहे हैं, क्यों खिलाफ जा रहे हैं इस नेचर के, और क्यों इसको बचाना चाहते हैं? तो बेसिकली गार्डनर बहुत सुपरस्टिशियस हो रहा है और वो चाहता है कि मास्टर इसको ना बचाए, और वो हैना से कहता है कि हैना, इसको मास्टर को बोलो कि इसको ना बचाएं। I will tell him what you say, Hannah replied courteously. Courteously यानी कि पोलाइटली। तो हैना कहती है ठीक है, जो तुम मुझे कह रहे हो मैं ये चीज़ बता दूंगी डॉक्टर सदाओ को, और बहुत पोलाइटली बोला उसने, गुस्से में नहीं बोला सर्वेंट्स को। But she herself was also frightened, although she was not superstitious, the old man was. तो हैना जब ये बातें सुन रही थी गार्डनर की, तो वो वो भी डर रही थी और वो सोच रही थी कि घबरा रही थी कि कह तो ये सही रहा है, लेकिन वो इतनी सुपरस्टिशियस यानी इतनी वहमी नहीं थी जितना ये ओल्ड मैन, ये गार्डनर था। Could it ever be well to help an enemy? फिर ऐसा सोचती है हैना और कहती है कि क्या ये एक अच्छी बात होगी कि हम एक एनिमी की मदद कर रहे हैं, ऐसा वो सोचती है। Nevertheless, she told Yumi to fetch the hot water and bring it to the room where the white man was. तो वो यूमी से कहती चलो ठीक है, बात की बात बाद में करेंगे, बाकी की बात तुम बस जल्दी से मेरे लिए हॉट वाटर लेके आओ, गर्म पानी, और उस रूम में लेके आओ जहाँ पे वो एनिमी लेटा हुआ है।
The she went ahead and slid back the partitions. तो कौन गया आगे? हैना वहां पे गई and slid back the partitions. ये पार्टीशंस क्या होते हैं? फॉर एग्जाम्पल ये एक रूम है, एक रूम को दो पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए बीच में ना पार्टीशंस, ऐसे लकड़ी के कुछ फट्टे लगा देते हैं जो मूव कर सकते हैं, जिनको हम खोल सकते हैं, तो उन्हें पार्टीशंस कहते हैं। तो ऐसे एक रूम को दो पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए ऐसे लकड़ी के ऐसे वुडन पार्टीशंस लगा देते हैं। ओके, तो इन्हें हम पार्टीशंस कहते हैं, जिससे एक रूम दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, एक दिस एंड दूसरा दिस। ओके, तो जैसे ही हैना वहां गई, उसने पार्टीशंस खोले और वो उस रूम में गई जहां पे वो ओल्ड मैन ऐसे बेड पे लेटा हुआ है। ओके, यहाँ पहुंची वो। Sadao was not yet there, और जब वो वहां गई तो उसने देखा कि सदाओ वहां पर नहीं है। Yumi following put down her wooden bucket. Then she went over the white man. When she saw him, her thick lips folded themselves into stubbornness. Stubbornness मतलब फर्म डिटर्मिनेशन. तो यूमी ने वो वुड, वो बाल्टी, वो बकेट रखी जिसमें हॉट वाटर था और वो चल के इस ओल्ड मैन, इस एनिमी को देखा उसने, और जैसे ही उसने उसका चेहरा देखा वो दुश्मन को देख के गुस्से में आ गई, क्योंकि वो एक अमेरिकन था। उसने अपने लिप्स, लिप्स को ऐसे फोल्ड कर दिया, ऐसे कर कर वो बहुत गुस्से में आ गई कि मतलब क्या हो रहा है, और वो बहुत स्टबन, बहुत चिड़चिड़ी हो गई। कौन? Yumi. I have never washed a white man, she said, and I will not wash so dirty a one now. तो यूमी अब बहुत चिढ़ गई और डायरेक्टली अपनी मालकिन हैना से कहती है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी एक वाइट मैन, एक अमेरिकन को वॉश नहीं करा है और मैं इस इंसान को वॉश यानी कि नहीं नहलाऊंगी, इसको बात नहीं कराऊंगी। Hannah cried at her severely, you will do what your master commands you. तो हैना बहुत सीवियरली यानी कि बहुत सीरियसली यूमी को बोलती है कि तुम वही करोगी जो तुम्हारे मालिक तुम्हें कहते हैं, यानी कि मैं जो तुम्हें कह रही हूँ तुम्हें वो करना पड़ेगा। There was so fierce look, a look of resistance upon Yumi's round dull face that Hannah felt unreasonably afraid. Fierce यानी कि डेंजरस, खतरनाक। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? The refusal to accept और कंप्लाई विद समवन, यानी कि एक ऐसी चीज कि आपको सामने वाले की बात एक्सेप्ट नहीं हो और आप उनकी बात नहीं मानोगे, यानी कि आप रेजिस्ट कर रहे हो। तो अ, जो यूमी है उसके चेहरे पे एक रेजिस्टेंस का और फियर्स, फियर्स लुक था, यानी कि काफ़ी गुस्से में थी और उसके चेहरे पे रेजिस्टेंस का लुक था कि मैं आपका बोला हुआ काम नहीं करूंगी, मैं इस वाइट मैन को वॉश नहीं करूंगी। और उसका चेहरा देख के कहीं ना कहीं थोड़ा सा हैना जो है वो डर गई कि यूमी गुस्से में आ गई है बहुत ज़्यादा, क्योंकि उसको इस बात का डर लग रहा है हैना को कि ये ना सर्वेंट्स ने अगर बाहर जाके दुनिया वालों के सामने पोक दिया, बता दिया कि घर में कोई एनिमी है, तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम सदाओ और हैना को हो जाएगी। तो इसीलिए कहीं ना कहीं उसको थोड़ा सा डर लग रहा है। After all, if the servants should report something that was not as it happened.
Very well, she said with dignity. Dignity यानी कि रिस्पेक्ट। तो जैसे ही उसको मना किया यूमी ने कि मैं नहीं करूंगी, तो वो डर जाती है और वो कहती है कि ठीक है तुम्हारी मर्जी, मत करो। You understand, we only want to bring him to the senses so that we can turn him over a prisoner. फिर वो यूमी को समझाती है हैना और कहती है कि देखो तुम हमारी बात समझने की कोशिश करो, ये एक जख्मी आदमी है, हम इसको ठीक करेंगे और डॉक्टर का फर्ज पूरा करेंगे और उसके बाद इसको हम आर्मी को दे देंगे, हम देशभक्त हैं, हम दे देंगे इसको, इस दुश्मन को, हम विद्रोही नहीं है, देशद्रोही नहीं है। तो ये सारी बातें वो हैना को समझाने की कोशिश करती है। I will have nothing to do with it, Yumi said. I am a poor person and it is not my business. तो यूमी कहती है मेरा मतलब नहीं है कि आप क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, करना चाहते हो, मेरा उससे कोई मतलब नहीं, मैं एक गरीब इंसान हूँ और ये मेरा बिजनेस नहीं है, यानी ये मेरा काम नहीं है इसको वॉश कराना, मेरा काम यहाँ पे बच्चों को देखना है, to look after your kids. तो कहती है मेरा ये काम है, इसको धुलाना नहलाना मेरा काम नहीं है। Then please, Hannah said gently, return to your own work. तो हैना कहती ठीक है भाई, प्लीज जाओ अपना काम करो, जाओ बच्चों को देखो जो तुम्हारा काम है। At once Yumi left the room, और ये सुनते ही यूमी एक ही बार में रूम के बाहर चली गई। But this left Hannah with the white man alone. अब हैना उस वाइट मैन के साथ अलोन थी। She might have been too afraid to say stay had not her anger at Yumi's stubbornness now sustained her. Sustained यानी कि कंटिन्यूड। वैसे तो उसको इस वाइट मैन के साथ अकेले इस रूम में रहने में डर लग रहा था, लेकिन अब क्योंकि यूमी उसको बहुत सुना के गई है, चिड़चिड़ा के गई है, तो अब हैना बहुत गुस्से में आ गई है और उस गुस्से में वो कंटिन्यूसली वहीं रुकी रही। कहती है ठीक है जाने दो उसको, मैं खुद ही कर लूंगी, हैना सोचती है। Stupid Yumi, she muttered herself fiercely. Is this any time anything about a man and a wounded helpless man? तो यूमी खुद से बड़बड़ाती है गुस्से में, क्योंकि अभी अभी उसकी नौकरानी, सॉरी हैना अभी बड़बड़ाती है अपने आप से, क्योंकि अभी अभी उसकी नौकरानी यूमी उससे बहस करके गई है। तो वो कहती है स्टूपिड यूमी, क्या समझती है वो अपने आप को, ये सिर्फ एक इंसान ही तो है, एक आदमी ही तो है, और ये वुंडेड है यानी कि चोटिल है, जख्मी है, बेहोश है, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। In the conviction of her own superiority, she bent impulsively and untied the knot and rugs that kept the white man covered. Conviction का मतलब क्या होता है? फर्म बिलीफ, यानी कि जो आप सोचते हो। तो वो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझती कि मैं तो मालकिन हूँ, मैं इसके सामने झुकूंगी नहीं, मुझे जो करना है मैं तो वो ही करूंगी। और इम्पल्सिवली यानी कि सडनली, वो सडनली झुक गई इस आदमी की तरफ और उसके रग्स यानी कि जो ब्लैंकेट और जो कपड़े इसके ऊपर लपेटे हुए थे उसको धीरे धीरे खोलने लग गई। When she had his breast bare, she dipped the small clean towel that Yumi had brought into the steaming hot water and washed his face carefully. तो इसके पूरे कपड़े वपड़े थोड़े बहुत इसने शर्ट उतारी इसकी एंड सोचा कि मैं ही इसको चलो वॉश कर देती हूँ। तो उसने क्लीन टॉवल लिया और गर्म पानी में डिप करके उसका फेस क्लीन करना उसने स्टार्ट किया।
The man's skin, though rough with exposure, was a fine texture and must have been very blonde when he was a child. तो जब इसकी स्किन देखी हैना ने तो वो सोचती है कि ये मैन जो है इसकी स्किन तो अच्छी होगी जब ये बच्चा होगा। क्यों? क्योंकि ये वाइट मैन है, अमेरिकन की स्किन यूजुअली अच्छी होती है, लेकिन रफ हो गई है एक्सपोजर की वजह से, यानी कि क्योंकि ये बहुत बाहर रहा है सेलिंग के बिजनेस में, सेलिंग के जॉब में, तो एक्सपोजर की वजह से इसकी स्किन ख़राब हो गई है, लेकिन उसका टेक्सचर अच्छा है, यानी कि क्वालिटी जो है इसकी स्किन की काफ़ी अच्छी है। ये ब्लॉन्ड रहा होगा, ब्लॉन्ड यानी लाइट कलर, वेरी फेयर, ये बहुत गोरा रहा होगा जब ये बच्चा रहा होगा बचपन में। While she was thinking these thoughts, though not really liking the man better now that he was no longer a child, she kept on washing him until his upper body was quite clean. तो ये सब सोचते सोचते वो उसकी पूरी अपर बॉडी क्लीन करती है और वो बस मजबूरी में क्लीन कर रही है, वो उसको पसंद नहीं कर रही क्योंकि ये एक अमेरिकन है और ये उनका दुश्मन है। तो बस जैसे तैसे उसने उसकी अपर बॉडी क्लीन करी। But she dared not turn him over, लेकिन इसकी बिल्कुल हिम्मत नहीं हुई कि इसको वो पलटा दे, क्योंकि अगर वो पलटाएगी तो वो बंदूक का जो निशान है, बंदूक का जो जख्म है, वो उसकी पीठ पे था और वो उसको क्लीन करना पड़ेगा। एंड क्योंकि हैना कोई डॉक्टर नहीं है, वो इतना सारा ब्लड देख के घबराएगी, इसीलिए उसने हिम्मत नहीं करी कि मैं इसको पलटा के इसकी बैक, इसकी पीठ क्लीन करूं। Where was Sadao? Now her anger was ebbing and she was anxious again and she rose, wiping her hands on the wrong towel. Ebbing यानी कि डिक्रीजिंग, कोई चीज धीरे धीरे जब कम हो रही है। रोज यानी कि stood up, it is the past tense of rise, तो वो खड़ी हो गई। अब जब इसकी अपर बॉडी इसने थोड़ी क्लीन कर ली तो ये सोचती है कि सदाओ कहाँ है इतनी देर से, और इसका जो गुस्सा है धीरे धीरे अब कम हो रहा है। बस वो थोड़ी सी एंशियस हो गई, उसको वापस घबराहट लगने लगी, डर लगने लगा इस वाइट मैन से। तो वो उठी और उसने अपने हाथ भी घबराहट में गलत टॉवल से ही पोंछ के वहां से निकल गई। सो बच्चों, यहाँ पे मैं अपने इस चैप्टर का पार्ट नंबर वन फिनिश करती हूँ। ये चैप्टर को मैंने अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करके रखा है। यहाँ पे हम पार्ट वन फिनिश करते हैं एंड प्लीज स्टे ट्यून्ड अगर आपको पार्ट टू एंड पार्ट थ्री की वीडियोस देखनी है। तब तक लिए बाय बाय एंड टेक।